जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय निर्जला एकादशी व्रत की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको वर्ष 2022 के निर्जला एकादशी के व्रत की विधि को बताने जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में पहले तो हम आपको बताएंगे कि इस वर्ष 2022 में निर्जला एकादशी का व्रत किस दिन रखा जा रहा है। उसके बाद आपको बताया जाएगा कि निर्जला एकादशी के व्रत को रखने की कौन सी विधि है, किस विधि से निर्जला एकादशी का व्रत रखना चाहिए कि जिससे भगवान की अनंत कृपा को प्राप्त किया जा सके। उसके बाद आपको बताया जाएगा कि निर्जला एकादशी के व्रत को रखने का कौन-कौन सा फल मनुष्य को मिलता है। उसके बाद आपको ये भी बताया जाएगा कि अगर निर्जला एकादशी के व्रत के दिन पानी पी लिया जाए या चाय, जूस या नींबू पानी पी लिया जाए तो उससे निर्जला एकादशी के व्रत के ऊपर क्या असर पड़ता है, व्रत का फल मिलता है या नहीं मिलता। सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है कि इस वर्ष 2022 में निर्जला एकादशी का व्रत 11 जून दिन शनिवार को रखा जा रहा है। जी हाँ, निर्जला एकादशी का व्रत 11 जून दिन शनिवार को रखा जाएगा। किसी किसी कैलेंडर और जंतरी में बताया गया है कि इस वर्ष निर्जला एकादशी का व्रत 10 जून को रखा जाएगा, लेकिन वो गलत बात है, क्योंकि एकादशी का व्रत हमेशा उसी दिन रखा जाता है जिस दिन सूर्य उदय होने के समय एकादशी तिथि हो। इसलिए 11 जून को ही सूर्य उदय होने के समय एकादशी तिथि है, इसीलिए 11 जून को ही निर्जला एकादशी का व्रत रखा जाएगा। 11 जून को ही आपने निर्जला एकादशी का व्रत रखना है। तो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि निर्जला एकादशी के व्रत को रखने की कौन सी विधि है, सारी जानकारी हम आपको यहाँ पर देने जा रहे हैं। तो जिन भक्तों ने निर्जला एकादशी का व्रत रखना हो उनको ये चाहिए कि एक दिन पहले अर्थात दशमी तिथि को सायंकाल तक भोजन कर लें, क्योंकि दशमी तिथि को रात्रि में भोजन नहीं किया जाता। उसके पश्चात निर्जला एकादशी के व्रत के दिन अर्थात 11 जून दिन शनिवार को सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर साफ सुथरे वस्त्र पहन लेने चाहिए। इसके पश्चात आप अपने घर में भगवान के मंदिर में श्री हरि विष्णु भगवान जी का पूजन करें, भगवान श्री राधा कृष्ण जी का पूजन करें। पूजन में पीले रंग के फूल और पीले चंदन का प्रयोग करना चाहिए, पीले फल का प्रयोग करना चाहिए। इसके पश्चात तुलसी माता का पूजन भी करना चाहिए, क्योंकि तुलसी माता के पूजन करने से भगवान की कृपा मिलती है। पूरी श्रद्धा भावना से पूजन करना चाहिए। इसके साथ ही निर्जला एकादशी के व्रत की कथा को पढ़ना चाहिए या सुनना चाहिए, दोनों का ही बराबर फल बताया गया है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय या हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, या भगवान का कोई और नाम जो आपको प्यारा हो, उस नाम का या उस मंत्र का आप पूजा के समय जाप करें और पूजा करने के पश्चात श्रद्धा भावना से भगवान की आरती करें। इसके पश्चात सूर्यदेव भगवान को आप जल अर्पण करें। आप चाहें तो पूजा से पहले भी सूर्यदेव भगवान को जल अर्पित कर सकते हैं। इसके बाद बात आती है कि निर्जला एकादशी के व्रत के दिन सारा दिन भगवान के पवित्र नामों का जाप करना चाहिए। भगवान का जो नाम आपको सबसे ज़्यादा प्यारा लगता हो उसी नाम का आप जाप करते रहें। मुंह से बोलकर जाप करें या मन ही मन जाप करें। इसके बाद बात आती है कि सायंकाल में भी आप फिर से भगवान का पूरी श्रद्धा भावना से पूजन करें, भगवान की आरती करें और भगवान की विशेष कृपा प्राप्त करने के लिए निर्जला एकादशी की रात्रि में मध्य रात्रि तक जागरण करना चाहिए। इससे भगवान की कृपा मिलती है। मध्य रात्रि 12 बजे तक रात्रि जागरण किया जा सकता है। रात्रि जागरण में भगवान के मंगलमय नामों का जाप और संकीर्तन किया जाता है। लेकिन अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं है तो आप रात्रि जागरण मत करें। रात में सोते समय भगवान के नामों का जाप करते हुए आप सो जाएं, इससे भी भगवान की कृपा मिलती है। तो अब सबसे विशेष बात आती है कि निर्जला एकादशी के व्रत के दिन पानी भी नहीं पिया जाता, कुछ नहीं खाया जाता, इसलिए इसको निर्जला एकादशी का व्रत कहते हैं। निर्जल व्रत ये रखा जाता है, इसमें पूरी तपस्या मानी जाती है। ज्येष्ठ के महीने में गर्मी बड़ी ज़्यादा पड़ती है, लेकिन निर्जला एकादशी में पानी भी नहीं पिया जाता। आपको हम यहाँ पर बता दें कि इस वीडियो में आपको ये भी बताया जाएगा कि अगर निर्जला एकादशी के व्रत के दिन पानी पी लिया जाए तो क्या फल मिलता है। तो उससे पहले हम आपको बता रहे हैं कि निर्जला एकादशी के व्रत के दिन किन किन चीज़ों का दान करना चाहिए। तो हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार निर्जला एकादशी के व्रत के दिन आप सुपात्र ब्राह्मण को जल के घड़े का दान करें, साथ में चीनी या शक्कर का दान करें। इसके साथ ही ब्राह्मण देव को फल भी देने चाहिए और यथाशक्ति दक्षिणा भी देनी चाहिए। आजकल के समय में कुछ लोग ब्राह्मण को जल के घड़े का दान नहीं करते, वो स्टील के किसी बर्तन का दान कर देते हैं, तो उसमें भी कुछ गलत नहीं है। आप स्टील का बर्तन भी ब्राह्मण को दे सकते हैं या आप चाहें तो जल के घड़े का दान भी कर सकते हैं। अगर स्टील का बर्तन देना है तो उसमें भी जल भर कर देना चाहिए, कभी भी खाली बर्तन ब्राह्मण को नहीं देना चाहिए। आप स्टील के बर्तन में दूध भी दे सकते हैं या जल भी दे सकते हैं। तो अब हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं कि निर्जला एकादशी के व्रत को रखने से कौन से शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो वैसे तो निर्जला एकादशी के व्रत को रखने से जिन फलों की प्राप्ति होती है उनका वर्णन कोई कर ही नहीं सकता, लेकिन फिर भी हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों के अनुसार ये बताया गया है कि जो भक्त निर्जला एकादशी का व्रत रखते हैं उन्हें वर्ष भर के सभी 24 एकादशियों के व्रत रखने का पुण्य फल मिल जाता है, अर्थात उन्हें पूरे साल के एकादशी व्रतों को रखने का पुण्य फल मिल जाता है। मनुष्य की सभी मनोकामनाएं भगवान की कृपा से पूरी हो जाती हैं और पिछले जन्मों के चाहे वो थोड़े पाप रहे हों या ज्यादा पाप रहे हों, सब पाप नष्ट हो जाते हैं। और निर्जला एकादशी का व्रत रखने से पितरों की सदगति भी हो जाती है। मनुष्य का मन भगवान में लगता है और जो भक्त निर्जला एकादशी के दिन जल नहीं पीते उनको एक एक पहर में कोटि कोटि स्वर्ण मुद्रा दान करने का पुण्य फल मिल जाता है। तो ये तो निर्जला एकादशी को व्रत को रखने का फल है। जो भक्त निर्जला एकादशी के दिन पूरी श्रद्धा भावना से व्रत रखते हैं, पानी भी नहीं पीते, उनको इन सब फलों की प्राप्ति हो जाती है। तो अब हम आपको यहाँ पर विशेष जानकारी देने जा रहे हैं कि जो भक्त निर्जला एकादशी के व्रत के दिन पानी, दूध, चाय, नींबू पानी या जूस पी लें तो उनको किस फल की प्राप्ति होती है, उनका व्रत भंग तो नहीं हो जाता। ये जानकारी हम आपको यहाँ पर देने जा रहे हैं। तो अगर आप चाहें तो निर्जला एकादशी के व्रत के दिन आप दूध पी सकते हैं, पानी पी सकते हैं, जूस पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, नींबू पानी पी सकते हैं। इससे व्रत नहीं टूटेगा, इससे व्रत भंग नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ी विशेष बात यह है कि अगर आप निर्जला एकादशी के दिन पानी या कोई और चीज़ पीते हैं तो इससे आपको वर्ष भर के सभी 24 एकादशियों के व्रतों का फल प्राप्त नहीं होगा। आपको केवल सामान्य एकादशी के व्रत का फल प्राप्त होगा। आपको निर्जला एकादशी का व्रत रखने से फल तो मिलेगा, लेकिन वर्ष भर की 24 एकादशियों के व्रत रखने का फल आपको नहीं मिलेगा। आपका व्रत सफल माना जाएगा, आपका व्रत भंग नहीं होगा, आपका व्रत नहीं टूटेगा। आप कोई चिंता मत करें, आपका व्रत सफल माना जाएगा। क्योंकि गर्मी का मौसम है, आज के इस समय में सभी लोग निर्जला एकादशी का व्रत बिना पानी पिए नहीं रख सकते। तो मन में यही शंका होती है कि अगर पानी पी लें तो क्या होगा। तो आप कोई चिंता मत कीजिए, निर्जला एकादशी के व्रत के दिन अगर आप पानी, दूध, चाय, नींबू पानी या जूस पीना चाहें तो आप ये सब कुछ पी सकते हैं। लेकिन यहाँ पर आप ध्यान दीजिए कि आपको उसी दिन के एकादशी के पुण्य फल की प्राप्ति होगी, आपको वर्ष भर की सभी 24 एकादशियों का पुण्य फल नहीं मिलेगा।
आपको केवल एक एकादशी का पुण्य फल मिलेगा। वर्ष भर की सभी 24 एकादशियों को करने का पुण्य फल आपको नहीं मिलेगा। निर्जला एकादशी का व्रत जो भक्त बिना जल पिए रखते हैं या जो जल पीकर रखते हैं, दोनों में यही फर्क है कि जो बिना जल पिए रखते हैं उनको वर्ष भर की सभी 24 एकादशियों को करने का पुण्य फल मिल जाएगा, लेकिन जो जल पी लेते हैं या कुछ और पी लेते हैं उन्हें केवल एक एकादशी के करने का पुण्य फल मिलेगा और बाकी जो अन्य सभी फल हैं वो भी उनको अवश्य मिलेंगे। तो आशा करते हैं कि आपको सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। फिर भी आपके मन में कोई शंका हो, कोई प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। आपके प्रश्न का उत्तर बिल्कुल साथ-साथ दिया जाएगा। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube चैनल की ओर से निर्जला एकादशी के व्रत से संबंधित बड़ी वीडियो हमारे चैनल पर आने वाली हैं, जिनमें बताया जाएगा कि निर्जला एकादशी के व्रत के दिन कौन से विशेष उपाय करने चाहिए। और एक वीडियो और हमारे चैनल पर आने वाली है जिसमें बताया जा रहा है कि निर्जला एकादशी के व्रत के दिन कहां-कहां पर सात दीपक जलाने चाहिए कि जिससे भगवान की विशेष कृपा प्राप्त की जा सकती है। तो उन सभी वीडियो को कृपया हमारे चैनल पर जरूर देखें। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियो को आप देख सकें। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की निर्जला एकादशी व्रत की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे, इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय निर्जला एकादशी व्रत की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।